आप सबसे पहले में आप सबको बिलंब से मैं आया हूँ या हमारी प्रेश चालो रही है इसकी माफी चाहता हूँ आप सबको बिलंब से में आप सबका स्वागत करता हूँ आप सबको बिलंब से बात आई इसकी मैं चाहता हूँ दो तीन चार बड़े वैसे तो हमने काफी निर्णे आज किये हैं इस केबिनेट की बेठक में जिसके माध्यम से दूरगामी दरश्टी से स्टेट के लिए वो बड़े सबके लिए हित्मे भी रहेंगे कुछ उल्लास के और अच्छे भी निर्णे हुए हैं जैसे फूट सेप्टी नियम लागू होने के बाद खुले में मांस या अंडे की दुकान चलाना ये सरकार भरत सरकार ने भी इसमें दिसानिर्देश जारी किये हैं इस चीज को कड़ाई से लागू करने के लिए हमने कविनेट में इसके संबन में तयारी करने के लिए कहा है भरत सरकार ने भी इसमें दिसानिर्देश जारी किये हैं इस चीज को कड़ाई से लागू करने के लिए हमने कविनेट में इसके संबन में तयारी करने के लिए कहा है और चुकि इस दिसा में योगी प्रकार से जन जागरण भी हो जाए और जो उनको ये बिजनेस करना उनक किया से करना है उनको भी इन सारी बातों के साथ लेकिन सासन के इस्तर पर हमने निड़ने किया है कि ये चीजों को ले करके जनता की सुरक्षा भी जरूरी है और जिनको जिनका व्यबसाय करना है या चिनको इसको खाथिक़ार के उप्योग मिलेना है तो वो उनकी जान भी जोखम में निडालें एक निड़े हमने किया है कि हर जिले के अंदर युवाओं के लिए एक एकसिलेंस कालेज बनाया जाए जो सभी प्रकार की नई शिक्षा निती के माद्यम अध्यम सभी कोर्स की वह पढ़ाई वहाँ होसके लगबग 52 कालेजों का चेन हम कर रहे है अगले सतर से इस सभी कालेज चालू करेंगे जिसमें सभी प्रकार के कोर्स अगर वो डिग्री है तो पीजी होंगे बस की विवस्था होगी और प्रदानमंत्री एक्सिलेंस कालेज के नाम से उनको जाना जाएगा एक नेड़ा हमने किया कि यह जो डिग्री मार्श सीट और यह सब डाकुमेंट्स को अवेरने के लिए बच्चे परिसान होते हैं कही बार जाने आने के लिए सारी जंजेट होती हैं कही बार नकली लोग बना लेते हैं तो डीजी लाकर चालू करा रहे हैं हमारे सभी प्राइवेट उनिस्ट्री सभी कालेजों में दस्तावेजी करण के अधार पर हरे कोई किसी को चेक भी कर सकेगा और उनका अपना दस्तावेज का वो सुरक्षित डाटा भी बनेगा सरकारी 16 उनिस्ट्री 52 प्राइवेट उनिस्ट्री सभी में इसको लागू करने के समद्ध में आज नेड़े किया एक आधतन अपराधी जो बार बार अपराध करता और छूड जाते इनके लिए होम डिपार्टमेंट से कहा है तो 437-39 के अंतरगत CRPC में इन पे दंडात्म क करते वे उनकी एक जमानत भी होगी तो जमानत निरस्त कराई ताकि क्राइम पर कंट्रोल करने के दिसामें लाइन ओर की दर्ष्ट्री से मला महत्तु का निड़ने है एक प्रदेस में वैसे तो सबकों मालूम है सुप्रियू कोड ने गाइडलाइन दिये ध्वनी विस्तार में अलग-अलग स्थिती भी है तो एक युनानिमस सद्धानतिक रूप से हम सहमत है लेकिन अगर ऐसा लगता है कि जहां कोई पर्मीशन की जरुद पड़ेगी तो वो पर्मीशन के हम जाएंगे अधर बगर पर्मीशन कोई चला इसको हम पसंद नहीं करेंगे साइबर पेसिल फ्यंदुपत्ता संग्रण के लिए तीनजार की प्रतिवोरा की जो हमारी सीमा थी अब उसको चार हजार रुपे प्रतिवोरा करने के आदेश इसको जारी करने के लिए बता जेगा एक साइबर पेसिल का दाइरा भी एक जनवरी दो हजार चोईस से कोई भी अपना दस्तावेज का पंजीगन कराता रथा रजिष्ट्री कराता है तो अलग से नामंतरण कराने के लिए जाए वो परेसान हो इसके बजाए जैसे रजिष्टर राफिस में रजिष्ट्री कराएंगे उसी समय उसकी सारी प्रोसेस नामंतरण की भी हो जाए तो ये एक सरली करण है जिसके माध्यम से ये अल्रेटी दस्तारज बन रहा है तो बार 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 आप विवागों में नहीं जाना चाहिए इसी अफिक्षाइब मैंने सभी धार्मी किस्तल की बात कही है हमने लगा है पंद्रा दिन के अंदर इसमें रिपोर्ट मांगी है और इस पर एक आखरी आपको जानकरी और देता हूं भगवान के भगवान राम के मंदिर का गर्बगर का प्रवेश का बड़ा कारिकरम 22 जनवरी का हुने वाला है और हम सब का सोभाग यह है कि हम सब उसके साक्षी बन रहे हैं लेकिन हम यह भी नहीं भूले कि जब राम अंदिर अंदुलन में कार सिवकों के उपर यूपी की बॉर्डर पे जो अत्याचार हुए थी तो वो खराब दोड़ था कठिन दोड़ था और उस कष्ट के समय के बात को तो आप याद करना भी कठिन है लेकिन 500 साल बाद ऐसा मोका आ रहा जब प्रधान मंत्री जी समय माँ उपस ही तरहेंगे 22 जनवरी को राम लाला गरवगरव में प्रवेस करेंगे तो राम मंदिर के मार्व में हम इस बार मधिते सरकार सभी राम भुक्तों का हर जिले से राम मंदिर का युद्धया के जाने वाले मार्व पर सवगत करेंगी हम उनका अभिनंदन करेंगे तिलक रोली लगाएंगे उत्सा के साथ हम स्पूरे आईजन में सम्मिलित होंगे और प्रेजित करेंगे कि स्पूरे आईजन को और श्मर्णी बनाये जाए बहुत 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 धन्यवाद हलने के लिए पहुचे मुख्यबंतरी मोहन यादव को आप सुन रहे थे जो पहला कारियभार उन्होंने संभाला सबसे पहला जो निर्देश था वो तेज आवाज पर प्तिबंद का था सभी धार्मिक स्थलों पर जो तेज आवाज में लाउड स्पीकर बजाए जाते उसको नियंतुरित किया गया उसके बाद जो कुछ और फैसले लिए गए उसके बारे में यहाँ पर मीडिया को ब्रीफ करते हुए विस्तार पूर्वक जानकारी देते हुए आप सुन रहे थे मोहन यादव को मुख्यमंतरी खुले में मांस और अंडा को लेकर उन्होंने एक फै शिक्षा दे करके उनके हाथ में खुनर दे करके उन्हें रोजगार के रास्ते पर आगे बढ़ाया जाएगा एक्सिलेंस कॉलेज का यह लक्षर आएगा इसके अलावा साइबर तहसील का उन्होंने जिक्र किया कि अपने कागजातों को बनवाने के लिए जिस तरह से लोग इदर उदर भटक रहें उससे बचाने के लिए भी